वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो दोस्तों चैनल को पहले सब्सक्राइब कर लीजिए और इस साथ में इस बेल आइकन को जरूर क्लिक करिएगा दोस्तों, जिससे आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे।
सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में पार्ट थ्री के बारे में बात करेंगे सॉइल मैकेनिक्स के, जिसमें भी 200 से ज़्यादा एमसीक्यू बन रहे हैं। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे जो फ्लो होता है वाटर का थ्रू सॉइल में, and Darcy's law of permeability and coefficient of permeability. तो इनके जितने भी क्वेश्चन बनते हैं वो आज की इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे। तो आप बार-बार पीडीएफ मांगते रहते हैं तो वो मैं आपको पीडीएफ दूंगा, लेकिन जब हमारा ये पूरा सेशन जो है कंप्लीट हो जाएगा सॉइल मैकेनिक्स का, तो उसकी, उसके बाद आपको सॉइल मैकेनिक्स की पूरी पीडीएफ मिल जाएगी। जितनी भी मैंने आपको ये निचोड़ वाली वीडियो प्रोवाइड किया तो उसकी, उस तक आपको ये वीडियो से ही गुजारा करना पड़ेगा। फिर आपको पूरी पीडीएफ मिल जाएगी, आपको पार्ट वाइज, पार्ट वाइज नहीं मिलेंगी, पूरी कंप्लीट वीडियो पीडीएफ मिल जाएगी सॉइल मैकेनिक्स की। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। सो फ्रेंड्स, पिछली वीडियो तक हमने एसटी तक कंप्लीट कर दिया, सेंसिटिविटीज तक, तो इसकी थोड़ी बहुत वैल्यू जो है वो बचती थी, तो वो आज हम कंप्लीट करेंगे। उसके बाद हम नेक्स्ट चैप्टर की ओर पढ़ेंगे फ्लो थ्रू सॉइल के। तो इसमें हम जो इसकी वैल्यू रहती थी उसके बारे में थोड़ी सी बात कर लेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये होता है, जो स्टोक्स लॉ होता है वो वैलिड होता है अप टू 0.002 mm डायमीटर सॉइल के लिए वैलिड होता है स्टोक्स लॉ जो है। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार पूछा गया, तो इसलिए मैंने यहाँ पे इंक्लूड किया था। अब यहाँ पे अनकम-, अनकन्फाइंड कंप्रेसिव स्ट्रेंथ की बात करते हैं, तो मैंने दो जगह अनकन्फाइंड कंप्रेसिव स्ट्रेंथ जो है सॉइल की वो ली है, तो एक, एक जगह ली है केजी मीटर पर सेंटीमीटर क्यूब में और एक जगह ली है किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर में। तो ये वैल्यू एग्जाम में कई बार किलो न्यूटन में पूछता है, कई बार केजी में पूछता है, तो मैंने दोनों वैल्यू ही आपको यहाँ पे बता, बता दी है कि किसमें कितनी वैल्यू होगी। तो को-, कंडीशन कौन सी रहेगी, कंसिस्टेंसी, तो very stiff, soft, medium and stiff and very stiff and hard के लिए कौन कौन सी वैल्यू रहेगी। तो एग्जाम में कई बार ये दो क्वेश्चन देखने को मिलते हैं एग्जाम में कई बार, हार्ड क्ले के लिए कौन सी वैल्यू होती है अनकन्फाइंड कंप्रेसिव स्ट्रेंथ के लिए, तो ये हार्ड के लिए केजी में पूछेगा तो ग्रेटर देन होगी चार पॉइंट जीरो जीरो तक, और अगर किलो न्यूटन में पूछेगा तो ये वैल्यू ग्रेटर देन 4 होगी हार्ड के लिए, हार्ड क्ले के लिए। अगर स-, और सॉफ्ट और क्ले के ऊपर काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, तो ये पॉइंट आपको याद रखने हैं, जितने भी पॉइंट है यहाँ पे ये अनकन्फाइंड कंप्रेसिव स्ट्रेंथ के बारे में, तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये।
अब यहाँ पे कंसिस्टेंसी की बात कर लेते हैं। तो कंसिस्टेंसी जो होती है सॉइल के लिए वो जीरो होती है लिक्विड लिमिट में एंड एक होती है प्लास्टिक लिमिट में। ये दोनों पॉइंट आपको याद रखने, consistency of soil zero liquid limit के लिए एंड प्लास्टिक लिमिट के लिए एक होगी। ये पॉइंट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट थे। नेक्स्ट हम शियर स्ट्रेंथ की बात करते हैं, शियर स्ट्रेंथ ऑफ सॉइल की। तो जो शियर स्ट्रेंथ होती है, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए शियर स्ट्रेंथ होती क्या है। तो जैसे हमारा जो स्टील होता है उसके लिए टेंजाइल स्ट्रेंथ होती है स्टील की, और कंक्रीट जो होता है हमारे पास उसकी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ होती है। उसी प्रकार हमारा सॉइल जो होता है उसकी शियर स्ट्रेंथ होती है। ये आपको आई थिंक पॉइंट बिल्कुल ही समझ में आ गया होगा कि शियर स्ट्रेंथ होती क्या है। तो यहाँ पे शियर स्ट्रेंथ सॉइल की बात करते हैं तो प्लास्टिक स्टेज जो होती है उसमें शियर स्ट्रेंथ सॉइल की ज़्यादा होती है, और जो लिक्विड लिमिट होती है उसमें सॉइल की शियर स्ट्रेंथ कम होती है, लेस होती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं जो लिक्विड लिमिट होती है उसमें क्ले एग्जिस्ट करती है और प्लास्टिक लिमिट में भी क्ले एग्जिस्ट करती है। ये दोनों पॉइंट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे, इसलिए मैंने कुछ इस तरह से लिखे हुए हैं। तो ये पॉइंट भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी, लेकिन हमारा जितना भी सॉइल मैकेनिक्स का सेक्शन है, सेशन है वो सारा ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद आपको पूरी सॉइल मैकेनिक्स की ए टू जेड एक चैप्टर से लेकर लास्ट चैप्टर जितने भी बनते हैं टेन चैप्टर बनेंगे आई थिंक, तो उसकी आपको पूरी पीडीएफ मिल जाएगी, पूरी ए टू जेड। ऐसा नहीं होगा कि पार्ट वाइज पार्ट मिलेंगी, तो पार्ट वाइज पार्ट तो काफ़ी ज़्यादा पीडीएफ हो जाती है, तो आदमी कंफ्यूज हो जाता है कि यार कि कौन सी पीडीएफ को पढ़े। तो एक ही पीडीएफ को आपको पढ़ने में भी मज़ा आएगा। तो नेक्स्ट पॉइंट की ओर बढ़ेंगे। तो नेक्स्ट पॉइंट है the moisture content of clay soil in gradually decrease from the large value. तो जो मॉइस्चर कंटेंट होता है क्ले सॉइल का वो डिक्रीज करेंगे, ग्रेजुअली हम डिक्रीज करेंगे तो क्या-क्या इफेक्ट देखने को मिलेगा। तो उसको हमें डिक्रीजिंग ऑर्डर में लिखना था, तो यहाँ पे मैंने डिक्रीजिंग ऑर्डर में लिखा है। तो सबसे पहले लिक्विड लिमिट आएगी, फिर प्लास्टिक लिमिट, फिर लास्ट में आएगी श्रिंकेज लिमिट। तो ये डिक्रीजिंग ऑर्डर में है, अगर मॉइस्चर कंटेंट जो है क्ले सॉइल का वो ग्रेजुअली डिक्रीज होगा तो। नेक्स्ट हम बात करते हैं परमेबिलिटी के बारे में। तो परमेबिलिटी, तो परमेबिलिटी आई थिंक सभी को पता होगा कि परमेबिलिटी क्या होती है। तो परमेबिलिटी जिसमें वाटर जो है इजीली फ्लो कर सके उसको हम परमेबिलिटी बोलते हैं। इट मीन्स कि प्रॉपर्टी ऑफ पोरस मटेरियल, इसको ऐसे भी हम एक्सप्लेन कर सकते हैं कि प्रॉपर्टी ऑफ पोरस मटेरियल। तो जो हाईली परमेबल होता है वो ग्रेवल होता है जिसमें वाटर जो होता है इजीली फ्लो कर सकता है, और लीस्ट परमेबल जो होता है वो क्ले होता है, इसमें वाटर जो होता है इजीली फ्लो नहीं कर सकता।
नेक्स्ट अब बात करते हैं टाइप ऑफ फ्लो के बारे में। तो जो फ्लो होते हैं परमेबिलिटी में जो एग्जिस्ट करते हैं वो laminar flow and turbulent flow होते हैं। तो लैमिनार फ्लो और टर्बुलेंट फ्लो के बारे में आपको आई थिंक पता होगा कि जो इसमें जो वाटर के पार्टिकल होते हैं वो मूव करते हैं parallel without crossing each other. जैसे कि हमारा वाटर जो है ऐसे फ्लो कर रहा है, पैरेलल मूव कर रहा है, तो ऐसे ही दूसरी तरफ फ्लो करेगा, वो ईच ऐसे क्रॉस नहीं करेगा एक दूसरे को। तो टर्बुलेंट फ्लो जो होता है इसमें वाटर के पार्टिकल जो होते हैं वो जिग जैग फ्लो करते हैं, जैसे कि एक ऐसे जा रहा है तो यहाँ पे क्रॉस करते हुए जाते रहते हैं वो वाटर के फ्लो। नेक्स्ट हम बात करते हैं परमेबिलिटी जो होती है वो किस पे डिपेंड करती है। तो परमेबिलिटी जो होती है वो डिपेंड करेगी हमारा सॉइल का जो साइज है, ग्रेन ऑफ साइज कैसा है हमारा सॉइल। अगर सॉइल का साइज बड़ा है तो परमेबिलिटी भी बहुत ही ज़्यादा हो जाएगी उसमें, तो इसलिए वो ग्रेन पे डिपेंड करेगी। And void ratio, void ratio कैसा है, वॉइड्स अगर उसके पोर्स जो है किसी सॉइल के वो ज़्यादा हैं तो परमेबिलिटी के लिए बहुत ही अच्छा होगा। And structural analysis of soil particle, stratification that is soil layer कैसी है नेचुरल डिपॉजिट के लिए, and absorb water in clay, और क्ले जो है उसमें वाटर कितना एब्जॉर्ब है, एंड डिग्री ऑफ सैचुरेशन कितना है, टेम्परेचर कैसा है, वाटर की इम्प्योरिटीज कैसी है। तो ये सारे जितने भी फैक्टर हैं वो परमेबिलिटी ऑफ सॉइल के ऊपर डिपेंड करते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं परमेबिलिटी ऑफ सॉइल। तो जो परमेबिलिटी ऑफ सॉइल होता है वो लेस देन होगा one into ten raise to power minus six. तो हमारा जो सॉइल बनता है वो बनता है इम्परवियस। इम्परवियस मीन्स कि उसमें पानी फ्लो नहीं करेगा, तो उसको हम क्ले मान के चलेंगे। तो अगर हमारी वैल्यू जो है परमेबिलिटी की वैल्यू जो है वो one into ten raise to power minus six से लेकर one into ten raise to power minus four है तो वो सेमी परवियस होगा, सेमी परवियस होता है। और greater than one into ten raise to power minus four है तो वो हमारा सोइल जो कहलाएगा वो परमेबल कहलाएगा। नेक्स्ट अब आई एस आई के अकॉर्डिंग, तो ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग जो परमेबिलिटी की वैल्यू दी गई है वो अगर लेस देन होगी zero point zero zero one से तो हमारा जो सॉइल होगा वो इम्परवियस होगा। एंड बिटवीन होगी zero point zero zero one से लेकर जीरो पॉइंट वन के तो वो सेमी परवियस होगा, और ग्रेटर देन होगी जीरो पॉइंट वन जीरो के तो वो परवियस सॉइल कहलाएगा। तो जितने भी हमारे परमेबिलिटी होती है उसको हम मेजर करते हैं, डिटरमाइन करते हैं, एक्सप्रेस करते हैं सेंटीमीटर पर सेकेंड या मिलीमीटर पर सेकेंड या फिर मीटर पर डे। तो ये तीन तरीके हैं इसको एक्सप्रेस करने के। ये पॉइंट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। एग्जाम में क्वेश्चन इसको लेकर पूछा जाता है कि अगर हमारी जो परमेबिलिटी है वो जीरो पॉइंट आठ सेंटीमीटर पर सेकंड है तो हमारा कौन सा सॉइल होगा। आई थिंक ये क्वेश्चन जो है हिमाचल प्रदेश के एग्जाम में पूछा जा चुका है, H P triple S board के एग्जाम में, और एक बार एसएससी के एग्जाम में भी पूछा जा चुका है। तो ये पॉइंट आपको याद रखने है कि वो कौन सी वैल्यू के लिए कौन सा सॉइल होगा, परवियस की इम्परवियस सॉइल होगा। अब परवियस और इम्परवियस सॉइल की बात करते हैं तो जो वाटर जिसमें इजीली फ्लो कर सके उसको हम परवियस सॉइल बोलते हैं। लाइक ग्रेवल हमारा इसमें हाईली परवेबल होता है, परमेबल सॉइल होता है वो, और वाटर जिसमें इजीली फ्लो ना कर सके वो हमारा इम्परवियस सॉइल होता है, जैसे कि क्ले जो होता है वो इम्परवियस सॉइल है, वो जिसमें लीस्ट परमेबिलिटी होती है। अब जो परमेबिलिटी होती है उसको कैसे डिटरमाइन करते हैं, तो यहाँ पे सिर्फ मैंने ये दो पॉइंट ही लिखे हुए, आगे मैं आपको बताऊंगा कि इसको दो तरीके से हम डिटरमाइन कर सकते हैं। एक लेबोरेटरी में दो लेबोरेटरी मेथड होते हैं और दो जो होते हैं वो फील्ड मेथड से हम इसको डिटरमाइन करेंगे। तो कांस्टेंट हेड परमेबिलिटी मेथड जो होता है वो कोर्स ग्रेन सॉइल के लिए होता है एंड फॉलिंग हेड परमेबिलिटी जो होता है वो फाइन ग्रेन सॉइल के लिए होता है। तो ये आपको याद कैसे रखना है, कांस्टेंट में भी सी आ रहा है और कोर्स में भी सी आ रहा है, तो ये आपको ऐसे रिलेट करके इसको याद कर सकते हैं। फॉलिंग में भी एफ आ रहा है और फाइन में भी एफ आ रहा है, तो आप इसको याद कर सकते हैं ऐसे। नेक्स्ट हम बात करते हैं हाइड्रोलिक ग्रेडियंट के बारे में। तो हाइड्रोलिक ग्रेडियंट जो होता है उसको हम आई से डिनोट करते हैं। तो it is, it is defined as the ratio of loss of head per unit length of flow of water through soil. तो I is equal to H over two, loss of head, head per unit length of flow. तो ये आई होता है, इसके एच बाई एल होता है, is equal to H one minus H two over L. तो एच क्या है हमारे पास, हाइड्रोलिक हेड होता है एंड एच वन जो होता है वो इनिशियली हेड होता है एंड एच टू जो होता है वो फाइनल हेड होता है। अब डार्सीज लॉ के अकॉर्डिंग पढ़ते हैं तो डार्सीज लॉ जो होता है इसमें जो वेलोसिटी ऑफ फ्लो होती है वो प्रोपोर्शनल होती है इस hydraulic gradient, that is V proportional to I hydraulic gradient. आप इसको इस डेफिनेशन को ऐसे भी याद कर सकते हैं कि जो डार्सीज लॉ जो होता है उसमें वेलोसिटी ऑफ फ्लो जो होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है हाइड्रोलिक ग्रेडियंट के आई के। एग्जाम में कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया। और हाइड्रोलिक डार्सीज लॉ जो होता है वो वैलिड होता है सिर्फ लैमिनार फ्लो के लिए, ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। अब इसकी लिमिटेशन देख लेते हैं कि वो उसकी लिमिट कहाँ तक होती है डार्सीज लॉ की। तो ये लैमिनार फ्लो के लिए वैलिड होता है। इसमें जो फाइन ग्रेन सॉइल होता है जैसे कि सिल्ट सैंड, तो इसकी जो डिमेंशन होती है वो इंटरस्टिक्स होती है और जिसकी वजह से वो वेरी स्मॉल होते हैं एंड फ्लो जो होता है लैमिनार होता है, तो इस ये एप्लीकेबल होता है डार्सीज लॉ के लिए। तो फाइन ग्रेन सॉइल जो होते हैं सिल्ट एंड सैंड वो डार्सीज लॉ के लिए एप्लीकेबल होते हैं।
और जो कोर्स ग्रेन सॉइल होता है, लाइक सैंड की बात हो रही है यहाँ पे, तो इसमें फ्लो जो होता है वो भी लैमिनार ही होता है, तो ये एप्लीकेबल, एप्लीकेबल होता है। और जो हमारे पास ग्रेवल होता है, ग्रेवल जो होता है वो डार्सीज लॉ के लिए एप्लीकेबल नहीं होता है, क्योंकि उसका जो फ्लो होता है ग्रेवल का वो टर्बुलेंट होता है। डार्सीज लॉ जो होता है ओनली वैलिड होता है लैमिनार फ्लो तक ही, क्योंकि इसका जो ग्रेवल जो होते हैं उसका जो डिमेंशन जो होते हैं, डिमेंशन ऑफ इंटरस्टैटिक्स जो होते हैं वो बहुत ही लार्ज होते हैं, तो इसलिए जो उसका वेलोसिटी फ्लो जो होगा वो बहुत ही ज़्यादा होगा, इसलिए ये डार्सीज लॉ के लिए एप्लीकेबल नहीं होता है। और जो एक्सट्रीमली फाइन ग्रेन सॉइल होते हैं, फाइन ग्रेन सॉइल जैसे कि कोलाइडल हो गया जिसका साइज होता है zero point zero zero one तक मीटर एम एम तक, तो इसका साइज बहुत ही कम होने की वजह से ये भी एप्लीकेबल नहीं होता है डार्सीज लॉ के लिए। तो डार्सीज लॉ के लिए सिर्फ फाइन ग्रेन और कोर्स ग्रेन ही एप्लीकेबल होते हैं, तो silt and clay and sand he applicable होते हैं डार्सीज लॉ के लिए। ये पॉइंट भी आपको याद रखने हैं। ग्रेवल जो होता है वो वैलिड नहीं होता है डार्सीज लॉ के लिए। तो कोएफिशिएंट ऑफ परमेबिलिटी की बात करते हैं हम, तो कोएफिशिएंट ऑफ परमेबिलिटी जो होता है यहाँ पे थोड़ी जो स्कैनिंग हुई है अच्छी तरह से नहीं हुई है, तो आज मैंने आज बताया था आपको कि यहाँ पे बर्फ पड़ रही है आज, तो उतनी अच्छी लाइट नहीं है, तो स्कैनिंग कुछ अच्छी तरह से नहीं हो पाई है। तो आपको जो पीडीएफ मिलेगी वो बहुत ही अच्छी तरह से स्कैन करके मिलेगी। तो यहाँ पे एम एम पर सेकेंड जो कोएफिशिएंट ऑफ परमेबिलिटी होती है उसको हम एक्सप्रेस करते हैं M M per second, centimetre per second and metre per day में इसको हम एक्सप्रेस करते हैं। और जो कोएफिशिएंट ऑफ परमेबिलिटी की डेफिनेशन होती है इसके ऊपर भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, तो इसकी ये डेफिनेशन होती है the average velocity of flow, flow through the cross sectional area of the soil under hydraulic gradient, under unit hydraulic gradient के ऊपर, इसके ऊपर क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, तो इसकी डेफिनेशन भी आपको ये पता होनी चाहिए। अब यहाँ पे कोएफिशिएंट ऑफ परमेबिलिटी जो को हम के से डिनोट करते हैं, ये आप पॉइंट आपको याद रखना है। तो यहाँ पे वैल्यू देख लेते हैं कि कौन सी वैल्यू रहेगी और क्लासिफिकेशन ड्रेनेज प्रॉपर्टी के बारे में बात कर लेते हैं। तो जो हमारे पास ये टाइप ऑफ सॉइल यहाँ पे पॉइंट आउट किया मैंने, तो क्ले जो होती है उसकी जो कोएफिशिएंट ऑफ परमेबिलिटी होती है वो less than one into ten raise to power minus five होती है। एंड इसकी ड्रेनेज कंडीशन जो होती है वेरी पुअर होती है, ड्रेनेज कंडीशन बहुत ही कम होती है। और ये इसकी जो क्लासिफिकेशन होती है वो इम्परवियस सॉइल होता है।
सिल्ट की value one into ten raised power minus four से लेकर five into ten raised power minus three, तो वो पुअर ड्रेनेज होती है इसकी एंड सेमी परवियस होता है। सिल्टी सैंड होता है, उसकी जो कोएफिशिएंट ऑफ परमेबिलिटी के की वैल्यू जो होती है one into ten raised power minus three से लेकर two into ten raised power minus two और फेयर ड्रेनेज कंडीशन होती है एंड सेमी परवियस होता है। फाइन ग्रेवल सैंड की बात करते हैं, फाइन सैंड जो होता है one raised power minus ten raised power minus two से लेकर five into ten raised power minus two और फेयर इसकी ड्रेनेज प्रॉपर्टी होती है एंड परवियस क्लासिफिकेशन होती है इसकी। ऐसे ही सैंड, सैंड की value five, five into ten raised power minus one से लेकर one into ten raised power minus one और इसकी ड्रेनेज कंडीशन गुड होती है एंड परवियस सॉइल होता है ये भी सैंड। ऐसे ही क्लीन सैंड, क्लीन ग्रेवल, तो क्लीन ग्रेवल के लिए ग्रेटर देन होती है टेन होती है, वेरी गुड इसकी और परवियस। ऐसे ही क्लीन सैंड के लिए टेन रेस्ट पावर माइनस वन से लेकर टेन तक good drainage condition and pervious soil होता है। तो इसके ऊपर भी एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। अब सीपेज वेलोसिटी की बात करते हैं, तो सीपेज वेलोसिटी जो होते हैं उसके दो और नाम है जिसको हम वी एस से डिनोट करते हैं, actual velocity and true velocity. तो एग्जाम में क्वेश्चन इसके ऊपर भी बनता है। सीपेज वेलोसिटी जो होती है उसको actual velocity and true velocity भी बोल सकते हैं। अब इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं। तो rate of discharge, the rate of discharge of percolating water per unit cross sectional area of the void perpendicular to the direction of flow. तो ये तो सीपेज वेलोसिटी जो होती है इसमें जो फ्लो होता है, डिस्चार्ज जो होता है या फ्लो जो होता है वो परपेंडिकुलर डायरेक्शन ऑफ फ्लो में होता है। ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। तो कोई इसकी डेफिनेशन कुछ इस तरह से बनती है। नेक्स्ट मैंने आपको बताया था कि मेजरमेंट जो करते हैं परमेबिलिटी की एक लेबोरेटरी मेथड से करते हैं, तो ये लेबोरेटरी मेथड है, हम इसमें लेबोरेटरी मेथड के बारे में बात कर लेते हैं। तो इसमें जो अपरेटस यूज किया जाता है परमेबिलिटी को मेजर करने के लिए वो परमेमीटर होता है। परमेमीटर हम अपरेटस को यूज करते हैं। तो लेबोरेटरी मेथड से हम दो तरीके से करते हैं, एक फॉलिंग हेड मेथड से, एक कांस्टेंट हेड परमेबिलिटी टेस्ट के द्वारा। तो फॉलिंग हेड से चलते हैं। तो फॉलिंग हेड परमेबिलिटी टेस्ट जो होता है इसमें अपरेटस हम यूज करते हैं falling head permeameter and variable head permeameter. ये दो अपरेटस हम यूज करते हैं फॉलिंग हेड परमेबिलिटी टेस्ट के लिए। तो इसमें जो हम सॉइल लेते हैं वो फाइन ग्रेन का सॉइल लेते हैं जो कि होता है fine sand, silt and clay. ये तीन तरह के सैंड सॉइल हम यूज करते हैं इस टेस्ट के लिए। तो इसमें क्या होता है, जो इस टेस्ट को में वाटर जो होता है वो allow to pass through soil sample under variable head because sufficient quantity of water can't collected through the soil pore.
तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना। फिर कांस्टेंट हेड परमेबिलिटी टेस्ट की बात करते हैं। तो जो कांस्टेंट हेड परमेबिलिटी टेस्ट होता है, इसमें जो अपरेटस हम यूज करते हैं वो होता है कांस्टेंट हेड परमेमीटर। ये कोर्स ग्रेन सॉइल के लिए ऊपर की जाती है, जो कि ग्रेवल एंड सैंड होते हैं। वहाँ पे पीछे फाइन सैंड था, यहाँ पे ग्रेवल एंड सैंड है। तो इसमें इस टेस्ट में जो हम वाटर को अलाउड करते हैं to flow through the soil sample under a constant head in this test. तो कांस्टेंट हेड से हम वाटर को अलाउ करते हैं फ्लो होने में सॉइल सैंपल में। नेक्स्ट हम बात करते हैं measurement of permeability in lab field method में। तो फील्ड मेथड में हम दो तरह से परमेबिलिटी को मेजर करते हैं, एक पंपिंग आउट टेस्ट, एक, एक होता है पंपिंग इन टेस्ट। तो पंपिंग आउट टेस्ट जो होता है, इसमें जो वाटर होता है वो हम पंपड आउट करते हैं फ्रॉम द वेल्स। मीन्स कि जो हमने होल किए होते हैं, ड्रिलिंग ड्रिलेड होल जो होते हैं, उसमें जो वाटर होता है उसको हम पंप आउट कर देते हैं थ्रू द होल से। तो जो पंपिंग इन टेस्ट होता है, इसमें हम water is pumped into the drilled hole for measuring permeability of the soil. तो ये दो टेस्ट जो है ये बहुत ही कॉस्टली होते हैं एंड ये यूज करते हैं हम लार्ज प्रोजेक्ट जो होते हैं, बहुत बड़े-बड़े प्रोजेक्ट होते हैं, इसलिए ये कॉस्टली होते हैं। जो बहुत बड़े-बड़े प्रोजेक्ट होंगे हम उसमें ही इसको यूज करेंगे। अब इसकी एजम्पशन देख लेते हैं कि परमेबिलिटी जब भी हम डिटरमाइन करते हैं सॉइल की फील्ड मेथड के लिए, तो इसकी एजम्पशन देख लेते हैं क्या-क्या एजम्पशन हो सकती है इसकी। तो ये जो होता है ये सिर्फ लैमिनार फ्लो के लिए ही वैलिड होता है। जो इस परमेबिलिटी जो होती है इसमें सिर्फ लैमिनार फ्लो ही वैलिड होता है एंड ये डार्सीज लॉ के लिए ही वैलिड होता है। एंड जो सॉइल होता है वो होमोजीनियस एंड आइसोट्रोपिक ही होगा, होमोजीनियस एंड आइसोट्रोपिक ही होगा। मीन्स कि परमेबल, परमेबल जिसमें वाटर फ्लो कर सकेगा वही सॉइल मास होगा इसमें, कहने का मतलब ये है। एंड नेक्स्ट पॉइंट बोला कि कोएफिशिएंट ऑफ परमेबिलिटी जो होती है वो रिमेन कांस्टेंट रहती है थ्रू आउट द टेस्ट। तो के जो रहेगा वो कांस्टेंट रहेगा, जितना हमारा टेस्ट होगा उसके लास्ट तक वो कांस्टेंट ही रहती है। नेक्स्ट पॉइंट बोल रहा है कि initially water table is taken as horizontal. जो स्टार्टिंग का जो वाटर टेबल होता है उसको हम हॉरिजॉन्टल लेते हैं, ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट पॉइंट बोल रहा है the flow toward the well is radial and horizontal. तो जो ड्रिल होल किए होते हैं, वेल जो होते हैं, उसके टुवर्ड जो फ्लो होता है उसको हम हॉरिजॉन्टल एंड रेडिएशल मानते हैं। ये भी पॉइंट आपको याद रखना है।
नेक्स्ट हम बात करते हैं तो quantity of seepage water in soil medium वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा कोएफिशिएंट ऑफ परमेबिलिटी के। Quantity of seepage flow, seepage water in soil medium वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा कोएफिशिएंट ऑफ परमेबिलिटी के। ये पॉइंट आपको याद रखना है। एंड जो सीपेज फ्रैक्चर होता है वो एक्ट करता है in the direction of flow, तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट हम नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं तो सीपेज थ्रू सॉइल मीडियम। तो जो सीपेज होता है सॉइल मीडियम के लिए for flow line and equipotential line के लिए, तो फ्लो लाइन के लिए होता है path of particle of water through saturated soil mass, and equipotential line के लिए जो होता है the line connecting point of equal head of water. And जो सीपेज थ्रू सॉइल मास के लिए जो ये दोनों लाइंस जो होती है वो इंटरसेक्ट करती है 90 डिग्री ईच अदर पे। जो फ्लो लाइन है और इक्विपोटेंशियल लाइन है वो इंटरसेक्ट करेगी 90 डिग्री पे, दोनों के 90 डिग्री पर इंटरसेक्ट करेगी। ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। एंड इन दोनों के ऊपर एक और दो एक और क्वेश्चन बनता है कि ये फ्लो लाइन और इक्विपोटेंशियल लाइन जो होती है वो कभी भी सेम ही पॉइंट से स्टार्ट नहीं होती है। ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट हम बात करते हैं फ्लो नेट के बारे में। तो जो फ्लो नेट होता है, जो नेटवर्क इन दोनों लाइन ने बनाया होता है, flow line and equipotential line ने बनाया होता है, उसको ही हम फ्लो नेट बोलते हैं। जो नेटवर्क ये flow line and equipotential line बनाएगी उसको ही हम फ्लो नेट बोलते हैं। तो ये फ्लो नेट जो होता है किसको यूज, यूज टू डिटरमाइन करते हैं, सीपेज फ्लो को ये डिटरमाइन करता है फ्लो नेट, सीपेज प्रेशर को हो एंड एग्जिट ग्रेडियंट को ये डिटरमाइन करता है फ्लो नेट। ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। और नेक्स्ट पॉइंट है हमारे पास सीपेज फोर्स इन सॉइल। तो सीपेज फोर्स जो होती है सॉइल में वो कैसी होती है, तो वो प्रोपोर्शनल होती है हेड के एंड प्रोपोर्शनल होती है एग्जिट ग्रेडियंट के एंड प्रोपोर्शनल होती है इक्विपोटेंशियल लाइन के। तो ये सीपेज फोर्स जो होती है इन तीनों के प्रोपोर्शनल होती है। ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। एंड जो डायरेक्शन होती है सीपेज की वो परपेंडिकुलर होगी इक्विपोटेंशियल लाइन के, तो इस लाइन के वो परपेंडिकुलर होगी। तो ये हमारा थोड़ा सा टॉपिक था, काफ़ी अच्छा रहा होगा सभी के लिए। तो इसकी जो पीडीएफ है आपको लास्ट में मिल जाएगी, जब हमारा जितना भी सॉइल का निचोड़ वीडियो ख़त्म हो जाएंगी। तो आई थिंक हम चार ही वीडियो बची है, इसके बाद तो चार दिनों में कंप्लीट हो जाएगी, उसके बाद आपको पीडीएफ मिल ही जाएगी। तो इस वीडियो को जितना हो सके वीडियो को शेयर करें, आप लोग शेयर नहीं कर रहे हो तो जितना हो सके वीडियो को शेयर करो ताकि मुझे भी वीडियो बनाने में बहुत ही अच्छा लगे। तो आपका जितना ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्स आएगा, वीडियो जितनी ज़्यादा आप शेयर करोगे, मैं आपके लिए उतने जल्दी जल्दी में ये पार्ट ख़त्म करने की कोशिश करूँगा। तो थैंक यू फ्रेंड ये वीडियो देखने के लिए।